नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel SHIVA online classes में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आर्मी जीडी और एसएससी जीडी में आने वाले कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। तो दोस्तों, ये जो प्रश्न होंगे ये आपके army GD, air force, navy और एसएससी जीडी के अंतर्गत आने वाली सभी फोर्सेस के रिटन एग्जाम में बार बार रिपीट होते रहते हैं। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों आपके लिए। अगर आप आर्मी या फिर किसी भी डिफेंस फोर्स में भर्ती होना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आपकी वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना और अगर हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लेना। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है, पेरिस शहर किस नदी के किनारे स्थित है? दोस्तों, इस वीडियो में जो भी क्वेश्चंस होंगे ये क्वेश्चंस आपके आर्मी जीडी के रिटन एग्जाम में काफ़ी बार रिपीट हो चुके हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर है आपका ऑप्शन डी, सीन नदी। तो पेरिस शहर दोस्तों सीन नदी के किनारे स्थित है। क्वेश्चन नंबर दो है, आर्य समाज की स्थापना किसने की? क्वेश्चन नंबर दो के ऑप्शंस होंगे राजा राममोहन राय, स्वामी विवेकानंद, स्वामी दयानंद और स्वामी सहजानंद। तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पहले से ही पता है तो आप उसका कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जवाब जरूर दें। इससे क्या होगा कि आपको अपना जो सेल्फ एनालिसिस होगा आपको खुद पता चल जाएगा कि आपके कितने में से कितने क्वेश्चन सही गए, ठीक है। तो इससे आप कितने पानी में हैं वो आपको पता चलेगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर दो का सही आंसर है ऑप्शन सी, स्वामी दयानंद, ठीक है। स्वामी दयानंद ने आर्य समाज की स्थापना की थी। क्वेश्चन नंबर थ्री है, फतेहपुर सीकरी का निर्माण किसने करवाया? ऑप्शन हैं आपके option A Akbar, option B Babur, option C Humayun and option D है जहांगीर। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर है ऑप्शन ए अकबर, ठीक है। तो फतेहपुर सीकरी का निर्माण किसने करवाया था? अकबर ने, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर है, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की? ऑप्शंस हैं शिलादित्य ने, चंद्रगुप्त ने, कुमारगुप्त ने या फिर हर्षवर्धन ने। तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर होगा ऑप्शन सी कुमारगुप्त, ठीक है। तो जो नालंदा विश्वविद्यालय है इसकी जो दोस्तों स्थापना करवाई थी वो करवाई थी कुमारगुप्त ने। और नालंदा विश्वविद्यालय कहाँ पर है? ये है बिहार में।
क्वेश्चन नंबर फाइव है, भारतीय वायुसेना दिवस कब मनाया जाता है? या फिर ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में इस तरह से भी आ सकता है कि भाइयों सॉरी भारतीय वायुसेना का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? तो दोनों ही क्वेश्चंस का आपके लिए एक ही सेम क्वेश्चन होगा, वो है दोस्तों आठ अक्टूबर के लिए। तो भारतीय वायुसेना दिवस, इंडियन एयरफोर्स डे और भारतीय वायुसेना की स्थापना कब हुई थी? आठ अक्टूबर के लिए हुई थी। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को बिल्कुल फ्री में डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram channel Shiva online classes से इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, आप सभी को पता होगा, आप बहुत सारे चैनल्स यूट्यूब पर देखते होंगे, आपके लिए कोई भी चैनल फ्री में इतनी इंपॉर्टेंट पीडीएफ नहीं देता है। अगर 100 क्वेश्चन की पीडीएफ होगी तो आपसे 25 से 30 रुपये वो लोग लेते हैं। लेकिन आप सभी को पता है कि मेरे चैनल पर आज की डेट में करीब साढ़े पाँच सौ तक वीडियो अपलोड हो चुकी हैं, लेकिन मैं से मैंने दोस्तों किसी भी पीडीएफ का आज तक आपसे एक रुपये नहीं लिया है। ठीक है, अगर आप कुछ देना ही चाहते हैं मुझे वास्तव में तो अपना लाइक और अपना सपोर्ट दें। बस वीडियो को लाइक कर दिया करें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में शेयर करके हमारे चैनल को सपोर्ट जरूर करें। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स है, विश्व का सबसे बड़ा देश कौन सा है? ठीक है, विश्व का सबसे बड़ा देश कौन सा है? ऑप्शन हैं आपके रूस, जर्मनी, इंडोनेशिया या फिर ऑप्शन डी है आपका संयुक्त राज्य अमेरिका। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर होगा ऑप्शन ए रूस। ठीक है, रूस जो है दोस्तों वो वर्ल्ड का सबसे बड़ा देश है। ठीक है, और वर्ल्ड में भारत का क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सा स्थान है? सातवां। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, प्रसिद्ध खेल बेसबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? ठीक है, तो ये दोस्तों जो बेसबॉल गेम होता है इसमें कितने खिलाड़ी होते हैं? दोस्तों ये जो क्वेश्चन है ये बार बार रिपीट होता है क्योंकि ज़्यादातर हम इस गेम के बारे में पढ़ते नहीं हैं। ठीक है, हम क्रिकेट, फुटबॉल, कबड्डी और वगैरह वगैरह जो गेम्स हैं जो कि हमारे आंखों के सामने ज़्यादातर रहते हैं, हम उन्हीं के बारे में पढ़ते हैं। लेकिन इस ये जो क्वेश्चन है ये बार बार आपके एग्जाम में रिपीट इसीलिए होता है क्योंकि आपके लिए इस क्वेश्चन के बारे में नॉलेज नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर है आपका ऑप्शन डी नाइन। ठीक है, तो याद रखिएगा बेसबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? नौ खिलाड़ी। क्वेश्चन नंबर एट है, मैकमोहन रेखा किन देशों के मध्य स्थित है? ऑप्शन हैं आपके भारत और चीन, भारत और पाकिस्तान, अमेरिका और कनाडा एंड पाकिस्तान और बांग्लादेश। तो दोस्तों जो मैकमोहन रेखा है वो भारत और चीन के मध्य स्थित है। ठीक है, भारत और चीन के मध्य जो रेखा है उसको बोलते हैं हम मैकमोहन रेखा। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर ऑप्शन ए भारत और चीन के बीच में मैकमोहन रेखा है।
क्वेश्चन नंबर नाइन है, दिल्ली चलो का नारा किसके द्वारा दिया गया? ठीक है, ये जो नारा दिया था दोस्तों दिल्ली चलो, ये नारा किसके द्वारा दिया गया है? तो इस क्वेश्चन में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप भारत के व्यक्तियों के द्वारा दिए गए प्रसिद्ध नारों के बारे में जानना चाहते हैं तो दोस्तों आप हमारे चैनल पर विजिट करके एक वीडियो देख सकते हैं, जिस वीडियो में मैंने भारत के जो प्रसिद्ध नारे हैं उनको सबको कवर किया और कौन सा नारा किसने दिया है पूरे की पूरे मैंने आपके लिए वो सेपरेट वीडियो बना के अपलोड कर चुका हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर है कि दिल्ली चलो का नारा किसने दिया, तो क्वेश्चन नाइन के जो ऑप्शंस हैं वो हैं जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर है आपका सुभाष चंद्र बोस। ठीक है, दिल्ली चलो का नारा दिया था दोस्तों सुभाष चंद्र बोस ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर टेन, भारत में आने वाला प्रथम विदेशी यात्री कौन था? भारत में सबसे पहले जो विदेशी यात्री आया था उसका नाम क्या था? ठीक है, तो भारत में सबसे पहले विदेशी यात्री जो आया था उसका नाम था दोस्तों फाह्यान। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर दस का सही आंसर है आपका ऑप्शन ए फाह्यान। तो ये थे दोस्तों आज के दस क्वेश्चंस जो कि आपकी आर्मी और एसएससी जीडी में आने वाली सभी फोर्सेस के रिटन एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है, ये जो क्वेश्चन है दोस्तों आर्मी की जीडी के एग्जाम में काफ़ी बार रिपीट हो चुका है। तो दोस्तों ये जो दस क्वेश्चंस थे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। दोस्तों आपके लिए हमारे चैनल पर इस टाइप की वीडियोस मिलती रहती हैं और इनके साथ साथ आपके लिए हमारे चैनल पर गवर्नमेंट जॉब अपडेट, जिसमें केवल डिफेंस के जॉब की अपडेट मैं आपके लिए देता हूँ, ये दो प्रकार की वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिलती रहती हैं। तो दोस्तों ये जो चैनल है आपके लिए टू इन वन है। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद में आपके डिफेंस से संबंधित जो भी वैकेंसीज निकलेंगी उनकी जानकारी और उनकी रिटर्न एग्जाम के लिए जो स्टडी मटेरियल है वो भी आप प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन को भी प्रेस जरूर कर लें, जिससे मेरे चैनल पर कोई भी वीडियो अपलोड हो तो उसकी जो जानकारी है वो आप तक पहुंचती रहे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों थैंक यू फॉर वॉचिंग। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को शेयर जरूर कर देना। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।